तो ठीक है, okay so good evening. So आज हम बैकअप एंड रिस्टोर पर बात करेंगे और uh, हम जो आज पढ़ेंगे उसमें हम पहले ये समझेंगे कितने टाइप के Backups होते हैं बेसिकली, और हमें क्यों बैकअप लेना चाहिए और क्या बैकअप स्ट्रेटजी होनी चाहिए। अगर हमें ये कहा जाए कि बैकअप ले लो तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि हमारे पास जो बैकअप है वो रिस्टोर हम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। तो दो टर्मिनोलॉजी आती हैं जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है, फिर मैं बैकअप रिस्टोर करता हूँ। As in DBA you have to understand कि आपको दो टर्मिनोलॉजी समझना है, आरपीओ, ठीक है, आरटीओ, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म होता है रिकवरी पॉइंट ऑब्जेक्ट, दूसरा होता है recovery time object. Okay, so that means अगर आपने, आप एक डाटाबेस एडमिनिस्ट्रेटर हैं तो जब भी कोई भी, कोई भी असाइनमेंट लेते हैं तो सबसे पहले कस्टमर ये पूछता है कि भैया क्या मेरा आरपीओ आरटीओ है, ठीक है। तो हमें उसको ये बताना है और हम कैसे बताएंगे ये हम समझते हैं बैकअप एंड रिकवरी में। सबसे पहले हम ये समझने की कोशिश करते हैं रिकवरी पॉइंट ऑब्जेक्ट क्या होता है। तो एग्जाम्पल के तौर पे एक मैं ड्रॉ करता हूँ कुछ, राइट। तो मैं एक, एक ड्रॉ करता हूँ कुछ ये, सपोज करो मेरे पास एक बैकअप सेट है, वो ये है, इतना बड़ा है और ये पूरा बैकअप है, ठीक है। अब सपोज करो इसका साइज है, यहाँ पे मैं एक लाइन डाल देता हूँ, ओके, एक और लाइन डाल देता हूँ, एक और लाइन डाल देता हूँ, तो मैं इस चारों एग्जाम्पल कवर कर लूंगा, ठीक है। सपोज करो मेरे पास ये पूरा एक सेट ऑफ बैकअप है अलग-अलग टाइम के हिसाब से। सपोज करो ये डे वन का बैकअप है, डे वन है, डे टू है, नहीं दिख रहा हो तो मैं चेंज कर दूं font and colour, day three है, ठीक है, डे फोर है, ठीक है। अब आप लोग ही आंसर देना मुझे कि अगर मेरा डाटाबेस सर्वर, मैं बैकअप लिया हूं रात को, पूरा एक दिन का जो काम हुआ और रात को बैकअप ले लिया, सडनली वो यहाँ पे क्रैश हो गया, यहाँ पे आके, यहाँ पे आपका सर्वर यहाँ पे पकड़ के यहाँ पे क्रैश हो गया, यहाँ पे उसको क्रैश हो गया, यहाँ पे आके, पता नहीं ये क्यों नहीं हो रहा, ये यहाँ पे क्रैश, क्रैश हो गया। तो आप में से कौन मुझे बता सकता है कि हम कौन सा डेटा रिस्टोर करेंगे? हमारे पास यहाँ तक का बैकअप था, यहाँ तक का, तो अब हमें आप में से कौन बता सकता है कि कितना डेटाबेस का बैकअप हम कर पाएंगे? सो, ये इतना बैकअप हम कर पाएंगे क्योंकि हमारे पास यही बैकअप पॉइंट था, ठीक है। तो इसको हम क्या बोल देंगे, इसको बोलेंगे रिकवरी पॉइंट ऑब्जेक्ट। इस पॉइंट पे हम डेटा को रिकवर कर पाएंगे और ये डेटा हमारा लॉस हो जाएगा क्योंकि यहाँ से यहाँ के बीच का डेटा हमारे पास नहीं था। सिंपल सिंपल जाते हैं। ये तो हो गया रिकवरी पॉइंट ऑब्जेक्ट का कॉन्सेप्ट। अब हम इसको कैसे इंप्रूव करेंगे, क्या बैकअप की भूमिका होती है, वो हम फर्दर डिस्कस करेंगे। अभी हम सिर्फ आरपीओ और आरटीओ पे बात कर रहे हैं। तो रिकवरी पॉइंट ऑब्जेक्ट मतलब जिस पॉइंट तक हम डेटा को रिकवरी कर पाते हैं उस पॉइंट को हम बोलते हैं रिकवरी पॉइंट ऑब्जेक्ट। उसके बाद कितना डेटा लॉस होता है तो उसके बेसिस पे हम बताते हैं कि भैया इतने दिन का, इतने घंटे का, इतने टाइम का बैकअप हमारा लॉस हो सकता है। समझ में आ गया आरपीओ का मतलब? अब आरटीओ समझो। आरटीओ का मतलब ये है कि आपका डेटा यहाँ पे क्रैश हो गया, सिस्टम डाउन है, आपने कितना टाइम लिया इस पूरे सेट ऑफ बैकअप को रिकवर करने में, तो इसको बोलते हैं रिकवरी टाइम ऑब्जेक्ट। आपको कितना समय लगा सब कुछ रिकवर करने में, it is considered as RTO. ठीक है, क्लियर है दोनों टर्मिनोलॉजी? होपफुली अब नहीं भूलोगे आप लोग। ठीक है, क्लियर? चलो वेरी गुड। सो अब हम डिस्कस करते हैं type of SQL server database backup in interval and what is backup. So जैसा कि मैंने बताया कि किसी भी एक डेटाबेस का कॉपी रखना डेटा की, तो उसको हम बैकअप बोलते हैं। तो अगर हमें अपनी नॉर्मल लेमैन भाषा में बात करें कि अगर हमारे पास मेरी मार्कशीट्स हैं जो ओरिजिनल हैं, अब हमें उसको सेव रखना है, सपोज करो घर में वो सेफ नहीं है, तो हमने क्या किया, उसकी फोटो कॉपी कराई और हमने कहीं दूसरी जगह रख दी, तो we have one more copy. Okay, अब हमने क्या किया, हमने एक और काम किया, हमने उसकी स्कैन कर ली, अपनी ईमेल पे भी रख ली। तो अगर आप इनकेस आपकी कोई कॉपी खो जाती है तो आपके पास स्टिल एक कॉपी होगी। तो यही सिनेरियो आपके डेटाबेस के केस में भी लागू होता है। मोटा मोटा ऐसे समझिए कि आपने एक डेटाबेस की कॉपी रख ली, ठीक है, जब आपको जरूरत पड़े, आपका सिस्टम क्रैश हो जाए, कोई इंसिडेंट हो जाए, कोई हजार्ड हो जाए, तो उस टाइम पे आप उसको रिकवर कर पाओ। This is simple, very simple database backup and restore option. ठीक है, तो कब करना है हमें रिस्टोर? जब हमारा कोई फेलियर हो जाए। ठीक है, बैकअप क्या होता है? It's a copy of data. ठीक है, सो बहुत सिंपल है, इसमें कुछ ज्यादा ऐसा कुछ नहीं है। तो backup of SQL server data creating at level of database और, और more of its files and file group. So file and file group हमने लास्ट क्लासेस में भी देखा था कि फाइल ग्रुप हम कैसे सेपरेट बना सकते हैं, अलग-अलग फाइल कैसे बना सकते हैं। There is a many way to take the backup.
एक और चीज याद रखना है, कोई आपसे बोले मुझे टेबल लेवल बैकअप लेना है, कोई मुझे लास्ट क्लास में पूछ रहा था कि table level backup can be created, no it's not possible, table level backup can not be created. क्यों? क्योंकि टेबल लेवल बैकअप लेने की MSSQL में ऐसी कोई प्रॉब्लम, ऐसा कोई तरीका नहीं है। लेकिन हाँ, बीइंग ए डेवलपर कुछ ऐसे ऑप्शंस हो सकते हैं जिसके थ्रू हम स्क्रिप्ट करके रख लें उस डेटा का, स्क्रिप्टिंग के थ्रू हम उसको as a script file save कर लें और डेटा बैकअप ले लें, but it is not actual data backup, ठीक है। तो ऑल द डेटा बैकअप, जितना भी डेटा बैकअप इंफॉर्मेशन कभी भी आप बैकअप लेते हो उसकी इंफॉर्मेशन हमेशा MSDB database में स्टोर होती है, ठीक है। और वो टेबल कभी भी आपको चेक करनी हो उसके बैकअप के बारे में, तो ये पांच टेबल हैं जो रिस्पॉन्सिबल हैं इसके रिलेटेड इंफॉर्मेशन से। तो बैकअप फाइल की इंफॉर्मेशन आपकी MSDB dot backup file table होती है, उसमें होती है। तो आपको मैं दिखा भी देता हूँ, ये इसलिए मैं बता रहा हूँ, कोई भी आपको बता देगा बैकअप कैसे लेना है, लेकिन बैकअप को हमें चेक करना है, कल के दिन हम फंस गए तो हम कैसे चेक करेंगे, तो हम यहाँ पे देख सकते हैं, हमें यहाँ पे सारी टेबल दिख जाएंगी। यहाँ पे देखो बैकअप फाइल है, बैकअप फाइल ग्रुप है, बैकअप मीडिया फैमिली है, बैकअप मीडिया सेट है, बैकअप सेट है। So these are some tables related to the backup, ठीक है। सो दिस इज, हमें याद रखना है बैकअप फाइल्स के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन हमें पता करनी है तो हम डायरेक्ट क्वेरी भी कर सकते हैं, जो कि हम इस तरह से चलाते हैं। हाउएवर ये देखो लॉजिकल नेम क्या है, साइज क्या है, so there is a lot of information for the backup, ठीक है। हाउएवर आपको कुछ ज्वाइन वॉइन लगा लो, कुछ अच्छी सी क्वेरी बना लो, तो आप एक मीनिंगफुल रिजल्ट सेट बना सकते हैं। बट आपकी इंफॉर्मेशन के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि मीडिया सेट कहाँ पे है, कौन सी बैकअप लोकेशन है, वो यहाँ से भी देख सकते हैं। दूसरा ऑप्शन बैकअप लोकेशन हमें देखनी है तो हम जनरली अपने इंस्टेंस में जाके यहाँ पे भी देखते हैं जो कॉन्फ़िगरेशन होती है, ठीक है। ये यहाँ पे बैकअप लोकेशन है, तो ये बात कर रहे हैं बैकअप मीडिया फैमिली, जहाँ पे हमारा बैकअप जनरली स्टोर होता है, वो इंस्टेंस लेवल पर कॉन्फ़िगर होता है। लेकिन आज के समय में generally maximum organisations local backup नहीं रखती हैं, जो रखती हैं वो इंफॉर्मेशन वहाँ पे जो बैकअप कॉन्फ़िगरेशन सेटिंग में वहाँ पे पड़ी होती है। आप चाहो तो उसको फिक्स भी कर सकते हो, आप चाहो तो उसको चेंज भी कर सकते हो, जो ऐसा आपको ठीक लगे रन टाइम पे भी कर सकते हो। तो ये इन्फॉर्मेशन क्लियर है। इमीडिएटली आप ये समझो कि इसमें पांच छह टेबल होती हैं जो मैंने आपको बता दी, पांच होती हैं: backup file, backup file group, backup media family, backup media set and backup set. तो ये सारी इंफॉर्मेशन अगर आपको कुछ इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन चाहिए होती है तो you can go directly to MSDB and get this information from there, ठीक है। बैकअप से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है।
और जब हमारी रिलेवेंसी होगी वो उसको हम देख सकते हैं। तो ये देखो, ये फाइल ग्रुप की इंफॉर्मेशन भी यहाँ पे पड़ी है, ठीक है। यहाँ पे आपकी कब बैकअप हुआ, बैकअप साइज क्या है, रीड ओनली है, इज रीड ओनली है, इज प्रेजेंट है कि नहीं है, डिफरेंशियल क्या क्या स्टेट है। So you will get lot of information in these tables, बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको इन टेबल से मिल जाएगी, ठीक है। और कहाँ पे बैकअप हुआ है वो आपको दिखा रहा है, कौन से सर्वर का बैकअप, कौन से डेटाबेस का क्या साइज था, क्या सोर्स था, टाइप ऑफ बैकअप अब हम आगे डिस्कस करेंगे, वो यहाँ पर टेबल पे भी देख सकते हैं, ठीक है। तो टाइप ऑफ Backups क्या होते हैं, मेन टाइप तो बेसिक बैकअप के होते हैं full backup, differential backup and transactional log backup, which is also called transaction log, ठीक है, और टी लॉग बैकअप। तीन तरह के बैकअप होते हैं, full, differential and transaction log backup, ठीक है। इन Backups को हम मल्टीपल वेज में ले सकते हैं, depends on the requirement. So there are popular 10 ways of backup, और you can say 10 type of backup, popular backup available, ठीक है। एक होता है कॉपी ओनली बैकअप, एक होता है स्प्लिट बैकअप। सो आपका मतलब क्या होता है, इन तीन Backups को लेने के ये तरीके होते हैं डिफरेंट, ठीक है। तो फुल बैकअप हम फाइल का भी ले सकते हैं, कंप्लीट फाइल सिस्टम का भी ले सकते हैं, कंप्लीट डेटा सेट का भी ले सकते हैं और नॉर्मल भी ले सकते हैं। तो कॉपी ओनली बैकअप आप कैसे ले सकते हैं, क्या होता है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। अभी सिर्फ इतना समझो कि तीन तरह के बैकअप होते हैं, उनको हम कॉपी ओनली बैकअप के थ्रू भी ले सकते हैं, स्प्लिटिंग कर सकते हैं बैकअप फाइल्स को, कंप्रेस्ड बैकअप ले सकते हैं, it is sort of type of backup, और you can say options in the backup. Partial backup ले सकते हैं, डिफरेंशियल पार्शियल बैकअप ले सकते हैं, कंप्रेशन बैकअप ले सकते हैं, मिरर्ड बैकअप ले सकते हैं, ठीक है, ओके। मिरर और snapshot backup you can say also in this case, ठीक है। तो ये सारे Backups आप ले सकते हो, ठीक है। अब हम ये सारे बैकअप को कोशिश करेंगे कि आज ही कंप्लीट कर लें, ठीक है। पार्शियल, तो ये 10 नाम आप याद रखो, तीन नाम तो होते हैं जो बेसिक टाइप ऑफ बैकअप होते हैं और उनको हम डिफरेंट डिफरेंट तरीके से ले सकते हैं। You can say copy only backup, तो फुल बैकअप का कॉपी ओनली बैकअप भी ले सकते हैं, डिफरेंशियल का भी कॉपी ओनली ले सकते हैं, स्प्लिट बैकअप ले सकते हैं, मतलब आपका बैकअप फाइल आप, आपका बड़ा फाइल है, आप चाहते हो उसको मल्टीपल फाइल में स्प्लिट कर दो, this is called split backup. Mirrored backup मतलब एक पिक्चर खींच लो उसकी, मिरर्ड बना लो, वो उस तरह से। तो यहाँ पे हम बात करते हैं note, copy only backup, mirrored backup, splitting backup are the new features added in 2005 onwards. इससे पहले ये बैकअप के फीचर्स में नहीं थे, और जो कंपैरिजन वाला फीचर आया था वो 2008 में आया है। तो आप लोग को ये याद रखना है, कभी भी इंटरव्यूअर्स पूछ लेते हैं कि आपको पता है 2005 में, मैं आपसे कह रहा हूँ कि आपके पास 2005 MSSQL server है और आप कंप्रेशन के साथ बैकअप ले सकते हो, तो समटाइम बोल देते हैं कि हाँ होगा, उसमें भी होगा, लेकिन हमें पता होता है कि हाँ कौन सा बैकअप कब कैसे सपोर्ट करेगा, ठीक है। Before going to the restore of backup, we should we should have a backup database. Let's see how the take the backup in the detail. So full backup is Backups entire database. This backup will take a data, data file, NDF files. Okay. It's include part of the transaction log so that full backup can recover after the full backup is restored. This is the base of the remaining backup. So what does that mean? अगर आप सोचो कि आपको फुल बैकअप है आपके पास, एक मिनट यार ऑफिस से फोन आ रहा है, एक मिनट रुकना।
सॉरी यार, एक फोन आ गया था। चलो, सो हम क्या डिस्कस कर रहे थे, this is base of the remaining backup. मतलब अगर आपको सोचो कि फुल बैकअप नहीं है और मैं डिफरेंशियल रिस्टोर कर लूँ, it is not allowed, not possible, you can not. तो जब भी हमें कोई डिफरेंशियल या लॉग बैकअप रिस्टोर करना है उसके लिए हमारे पास हमेशा फुल बैकअप होना चाहिए। Full backup is complete database backup. It take complete data file source part of the logs as a backup. A full backup can be restored any point in time by using the transaction log number by stopping and the command. So this will discuss also. तो हम इसमें ये कह रहे हैं कि फुल बैकअप को आप किसी भी पॉइंट इन टाइम पे रिस्टोर कर सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता देता हूँ क्या मैं कहना चाह रहा हूँ और क्या ये कहना चाह रहा है। वो ये कह रहा है कि आपको फुल बैकअप रिस्टोर करना है, तो सपोज करो आपके पास ये पूरा सेट ऑफ बैकअप है, ठीक है। अब आप चाहते हो कि नहीं, आपका क्रैश भले ही यहाँ हुआ था, मतलब ये समझ लो आप चाहते हो कि आपको आपके डेवलपर ने कहीं गलती करी है, वो सब कम समवेयर यहाँ पे हुई है, तो आप आपने अगर ये वाला पॉइंट आपको पता है तो आप यहाँ पे बैकअप को बीच में स्टॉप भी कर सकते हो, यहाँ तक ही रिस्टोर कर सकते हो। इसको बोलते हैं स्टॉप एट। ओके, सो आप चाहो तो इसको यहाँ पे भी, इस जगह पे भी स्टॉप कर सकते हो, यहाँ पे समवेयर जहाँ पे आपको पता है। तो ये सिर्फ इतना और इतना बैकअप रिस्टोर करेगा, ये वाला छोड़ देगा, ठीक है। इसको बोलते हैं स्टॉप एट, ठीक है, स्टॉप एट कमांड, ठीक है। ये हम अपने कमांड प्रॉम्प्ट पे भी देखेंगे और वैसे भी देखेंगे, ठीक है। सो अभी सिर्फ इतना समझो। ओके, सो ये मैं छोड़ रहा हूँ, what is the process running in the backup, full backup. तो चाहो तो मैं फटाफट बता देता हूँ। सात प्रोसेस रन करती हैं। इसका मतलब क्या होता है कि जब आप बैकअप लेने जाते हो तो क्या चीज रन होती है। सबसे पहले वो चेक पॉइंट इशू करता है on lock, forcing all transaction to move to the buffer pool. सबसे पहले वो क्या करता है, चेक पॉइंट इशू करता है। जब जबकि हमने लास्ट डिस्कशन में भी बताया था चेक पॉइंट क्या करता है, जितने भी ट्रांजेक्शन्स आपके लॉक्स में थे वो बफर पूल में मूव करेगा। फिर उसके बाद check points in buffer pool flush करेगा डर्टी पेजेस टू डिस्क। तो ऐसे समझो पहले लॉक से वो बफर पूल में राइट करेगा जितने भी ट्रांजेक्शन्स हो, हो गए थे, उसके बाद आप बफर पूल से डिस्क पर राइट कर देगा चेक पॉइंट, ठीक है। उसके बाद क्या करेगा, करंट एक्टिव ट्रांजेक्शन्स को लॉग फाइल में रखेगा, उनका एक नोट बना लेगा कि भैया लॉग फाइल में ये एक्टिव ट्रांजेक्शन्स हैं, इनको हम बैकअप नहीं कर सकते। Start reading data file from the database at the page level. Once it is complete reading all pages, again it's take a note of the active LSN. The difference between LSN number makes a transaction log difference in the data. So वो क्या करेगा कि जो एक्टिव है उनका एक डिफरेंस ले लेगा और जहां तक नॉन एक्टिव लॉग्स थे उनका बैकअप ले लेगा। Once all the above process complete, SQL, SQL will assign the backup and take the full backup.
And full backup stored in MSDB. So मैं फिर से फिंगर काउंट पे बता देता हूँ। सबसे पहले चेक पॉइंट चलाएगा, जितने भी लॉक्स फाइल होंगे बफर पूल में मूव करेगा, बफर पूल से वो उठा के डर्टी पेजेस होंगे वो डिस्क पर राइट करेगा, एक्टिव ट्रांजेक्शन की एक लिस्ट बनाएगा और एक्टिव ट्रांजेक्शन के बेसिस पे जो उसके कंप्लीट ट्रांजेक्शन थे उनका डिफरेंस मेजर करेगा और जो कंप्लीट लॉग के साथ में मतलब कंप्लीट बैकअप जो था, मतलब कंप्लीट एक्टिव के बिना जो बैकअप था वो अपना बैकअप ले लेगा, ठीक है। और उसके बाद आपकी एक एंट्री मेक, एक एंट्री बना देगा उसमें एमएसडीबी में डेटाबेस की इंफॉर्मेशन के साथ में। So database will not have all the pages in the database. Free pages will be bit marked. While restoring, some free pages will be assigned to the database. For example, ये भी बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट पॉइंट है और क्वेश्चन है इंटरव्यू का। तो फ्री पेजेस का मतलब क्या होता है कि आपने देखा होगा टोटल यूज स्पेस जब भी होता है हमारे डेटाबेस में, इसमें हमने भले ही उसको अलोकेट कर दिया है साइज, यहाँ पे देखो, यहाँ से भी देख सकते हो, यहाँ से देखो, ये देखो, तो आप देखो कि मेरे पास 69% फ्री है, अवेलेबल स्पेस है, ठीक है, जबकि टोटल अलोकेटेड साइज कितना है 21 MB करंट अलोकेटेड स्पेस, लेकिन यूज, यूज कितना हुआ है, केवल कितना हुआ है 31%, बाकी का 15 एमबी फ्री है। तो 6 डीबी का डेटा है, तो डेटाबेस का बैकअप जब लेगा तो छह जीबी का, छह, छह एमबी का बैकअप ले लेगा, बाकी के स्पेस को वो बिट मार्क कर देगा फ्री पेजेस का। जब आप रिस्टोर करोगे तो इसी सेटिंग के साथ वो रिस्टोर हो जाएगा, उस बिट मार्क इतने फ्री स्पेस पेजेस वो अलोकेट कर देगा, ठीक है। तो ये इतना सा एक पॉइंट है, तो ये हमने पढ़ ही लिया। आ, चलो एक बार ये हम डिटेल कर लेते हैं। फुल बैकअप मैंने बता ही दिया, ठीक है। डिफरेंशियल बैकअप का मतलब क्या होता है सबको नहीं पता है, मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है ये। सो यहाँ से बताने की कोशिश करता हूँ मैं, ठीक है। ये मेरा फुल बैकअप है। डिफरेंशियल बैकअप का मतलब होता है, सो फॉर एग्जाम्पल, ये बहुत जरूरी चीज है, समझ लो। ये क्वेश्चंस बहुत रेगुलर क्वेश्चन है, इंटरव्यू में जरूर पूछा जाता है। तो ये हमारा डे वन का बैकअप है, ठीक है। ये हमारा लेट्स से डे टू का है, इतना ध्यान रखते हैं अभी हम। अब हमने क्या किया, हमने इस पॉइंट पे फुल बैकअप ले लिया।
ठीक है, ये हमारा फुल बैकअप का पॉइंट है, ये वाला, ठीक है। अब अगर मुझे बैकअप लेना होगा, फिर से मैं फुल बैकअप लूंगा तो क्या होगा, अगले दिन बैकअप क्या चलेगा, इसमें वो लाइन ये रही, ये पूरा चलेगा इतना। अगर मैं यहाँ पे इस पॉइंट पे फुल बैकअप ले रहा हूँ, अगर मैं इस पॉइंट पे फुल बैकअप ले रहा हूँ एक दिन डे वन में, ठीक है, तो क्या होगा, ये पहला फुल बैकअप होगा। दूसरे दिन बैकअप लूंगा तो फिर ये क्या करेगा, पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक का बैकअप करेगा, ठीक है। ये तो सिनेरियो होगा आपका फुल बैकअप का, मतलब पहले ये, चलिए बड़ा गंदा है ये, सही नहीं चलता, चलो स्पेंट एक्सेल पे भी बता सकता था मैं आपको। तो ये ऐसे समझो, ये इतना है। उसके बाद अगर हमने फुल बैकअप लिया तो फुल बैकअप पहले दिन ले लिया हमने, ये यहाँ पे डे वन में यहाँ तक का, फिर मैंने फुल बैकअप लिया डे टू में, तो ये फुल बैकअप के केस में क्या करेगा, इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक का पूरा बैकअप ले लेगा। तो डे वन में हमारे पास जो बैकअप था वो ऑलमोस्ट इतना होगा, यहाँ से यहाँ तक का। डे टू में हमारे पास जो बैकअप होगा वो यहाँ तक से यहाँ तक होगा, ठीक है। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं है ना, ठीक है। अब, अब हम डेली, अगर डेली ऐसी सेट ऑफ बैकअप लेते जाएंगे तो एक कॉपी ये रही, एक कॉपी ये रही, जबकि हम इसको अगर ऑप्टिमाइज करना चाहें तो हम क्यों ना ऐसा कर दें कि हम, हम क्या करें, डे वन हमने ये बैकअप ले लिया और फिर उसके बाद एक नया कॉन्सेप्ट आया, या ये कह लो कि जो कॉन्सेप्ट आया वो आया डिफरेंशियल का। तो जितने भी चेंज मार्क हुए डे वन के बाद से, यहाँ के बाद से, उसने ये बैकअप ले लिया दूसरे सेट में, जिसको हमने बोल दिया डे टू। तो अब ये मेरा डिफरेंशियल बैकअप हो गया। कब के बाद हुआ, डे वन के बाद जितने भी चेंजेस मार्क हुए डे टू में, तो केवल उतना ही बैकअप ले लिया मैंने। फॉर एग्जाम्पल, एक्चुअली इसमें लिखने में दिक्कत होती है, एम एस पेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, दैट्स व्हाट मैं थोड़ा टाइम लगा रहा हूँ इस पर। अगर किसी को कोई कंफ्यूजन हो तो पूछ लीजिए मुझे, हाँ? ठीक है। सो यहाँ पे मैं फुल करता हूँ, या लिखने में आसानी होती है, कलर करने में अच्छी होती है। डे वन, डे टू, ठीक है, डे थ्री। सो अगर मैं फुल बैकअप ले रहा हूँ तो अगर मैंने पहले दिन फुल बैकअप लिया तो मेरा ये पूरा सेट ऑफ बैकअप आएगा, राइट गाइस। ये अगर मैंने फुल बैकअप लिया तो मेरा ये पूरा बैकअप फुल सेट आएगा। फिर दूसरे दिन लिया तो फिर मेरा फुल कैसे रहेगा, ऐसे रहेगा, ठीक है। तो ये फुल वन आएगा और ये हमारा फुल टू आएगा। यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं है, hopefully it is fine to you guys.
सो ये हमारा फुल टू हो गया। तो हमने देखा कि ये क्योंकि हमारे पास ये बैकअप ऑलरेडी था, फिर भी हमने डे टू में बैकअप लिया, तो हमारा ये कहीं ना कहीं डुप्लीकेसी हो रही है, ये मतलब हमारा रिसोर्स अननेसेसरी यूज हो रहा है। तो माइक्रोसॉफ्ट ने क्या किया कि उसने क्या कहा कि भाई भाई डे वन का बैकअप आपने फुल ले लिया, डे टू का बैकअप आप क्या करो, डिफरेंशियल ले लो, आप डिफरेंशियल ले लो, डिफ वन ले लो, ठीक है। फिर उसने क्या कहा, फिर आप एक और बैकअप ले लो जिसको फुल नहीं लेना है, फिर से एक डिफरेंशियल ले लो। तो फिर से एक डिफरेंशियल लिया गया, वो इस तरह से लिया गया कि वो ये डिफरेंशियल हो गया, इसको हमने बोल दिया डिफरेंशियल थ्री, सो डिफ टू, ठीक है। फिर एक बैकअप लिया गया जो हमारा डे थ्री था। तो अब हमने वैसे बैकअप लिया मंडे को फुल, ट्यूसडे को डिफरेंशियल वन, ठीक है, यहाँ पे मैंने ट्यूसडे लिख दिया, और थर्सडे को, वेडनेसडे को, वेडनेसडे को डिफरेंशियल टू। तो अब जब मैं रिस्टोर करने चलूंगा तो मुझे पहले सेट वन का बैकअप चाहिए और डिफरेंशियल टू चाहिए। तो जब अगर मुझे वेडनेसडे तक की रिकवरी करनी होगी तो मुझे full one plus def two लगेगा। Then we are allowed to take a complete backup until this restore, ठीक है। तो ये हो गया फुल। इसलिए हमने यहाँ पे क्या किया, हमें अब इस वाले डिफरेंशियल की जरूरत नहीं है, हम पूरा एक सिंगल डिफरेंशियल कर देंगे तो हम रिकवर कर लेंगे। सो, ये रिकवरी आपकी तभी पॉसिबल है जब आपके पास फुल वन हो, ठीक है, सिंपल है। और डिफरेंशियल टू के केस में आपको ये और ये दोनों सेट बैकअप रिस्टोर करने पड़ेंगे तो आपका हो जाएगा। अब डिफरेंशियल के बाद बैकअप का काम आता है टी लॉग्स का, T log backup. T log backup क्या करते हैं, जनरली हम ऐसे शेड्यूल बनाते हैं, ये तो हम वीक डेली लेते हैं, ये वीकली लेते हैं फुल, और डिफरेंशियल ट्रांजेक्शन लॉग बैकअप हम दिन में हो सकता है थर्टी मिनट की गैप पे ले लें अगर ज़्यादा ट्रांजेक्शन हैं, या फिर हम एक घंटे के उस पर ले लें, वन वन आवर्स पे ले लें, या थ्री आवर्स पे ले लें, based on the transaction, how much the transaction. So यहाँ पे तुम्हारे क्वेश्चंस का आंसर है, अगर आप डिफरेंशियल बैकअप ले रहे हो और आपका ट्रांजेक्शन बहुत हाई हो रहा है तो आप बेटर तीन घंटे के रेंज पे उसको फिट कर लो। और डिफरेंशियल बैकअप के अलावा आप लॉग बैकअप को चाहो तो थर्टी मिनट पे सेट कर लो, depends on the requirement. Also अगर आपको लगता है नहीं ज़्यादा चेंजेस नहीं है तो डिफरेंशियल बैकअप दिन में एक बार कर लो। कई जगह लोग छः घंटे में करते हैं डिफरेंशियल, कई बार तीन घंटे में करते हैं, based on the system requirement. तो जितनी ज़्यादा गैप होगा बैकअप लेने में उतना हमारा रिकवरी पॉइंट ऑब्जेक्ट टाइम बढ़ जाए, और वो रिकवरी पॉइंट ऑब्जेक्ट का वो बढ़ जाएगा। मतलब अगर हमने लॉग बैकअप तीस मिनट में लिया तो हमें तीस मिनट का डेटा लॉस हो सकता है, ठीक है। तो इसलिए आप चाहो तो इसका टाइम कम टाइम, हर कम टाइम पे बैकअप ले सकते हो। तो ये एक सिनेरियो इस तरह से बनेगा, सिंपल है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, ये आपका फुल हो गया, ये आपका डिफरेंशियल हो गया, डिफरेंशियल को मैं फिर से इंडिकेट करता हूँ यहाँ पे, ये आपका डिफ वन हो गया, फिर आपका, फिर हमने दूसरे दिन लिया तो ये डिफरेंशियल हो गया, यहाँ तक क्लियर है। ये डिफ टू हो गया, ठीक है, ये डिफ वन हो गया, डिफ वन हो गया, यहाँ तक क्लियर है। रिस्टोर के केस में हमें ये वाला सेट और ये वाला सेट करेंगे तो हम वेडनेसडे का तक का बैकअप रिस्टोर कर लेंगे। नाउ लॉग बैकअप का कॉन्सेप्ट है, चूंकि हमें डेली ले रहे हैं तो लॉग बैकअप अगर हम हर घंटे में ले रहे हैं तो हमारे पास बारह लॉग बैकअप होंगे, तो बारह हर घंटे में ले रहे हैं दिन के घंटे के हिसाब से, तो हमारे पास टोटल चौबीस टी लॉग्स होंगे। तो अब मैं आपसे बोलता हूं कि भैया मेरा डेटाबेस का बैकअप रिकवर कर दो, तो अब हम हर घंटे के बैकअप रिकवर करने में सक्षम हैं, depends on availability of backup. Now recovery का कॉन्सेप्ट ये आएगा इसमें कि फुल बैकअप के बाद अगर हम चाहें तो लास्ट ट्रांजेक्शन लॉग तक के पूरे बैकअप रिस्टोर कर सकते हैं, तो हम ऐसे भी रिस्टोर कर सकते हैं, full plus T log, depends on the requirement. अगर कोई बोलता है नहीं मुझे टी लॉग का ऐसा सिस्टम चाहिए कि मुझे इस दिन का जो पहला एक टी लॉग हुआ और इसके बाद क्रैश हो गया, यहाँ पे क्रैश हो गया वेडनेसडे इन द मॉर्निंग, मतलब बारह टी लॉग हो गए थे फिर एक क्रैश हो गया, तो फिर हम कैसे रिस्टोर करेंगे? Full plus differential one plus जो हमारा एक टी लॉग हुआ है, मतलब टी लॉग का मतलब ऐसे हुआ वन, मैं इसको ऐसे समझाता हूँ, T log twenty fifth, twenty fifth of T log को हम रिकवर करेंगे। तो हम इस वाले पॉइंट को यहाँ पे कहीं जो हमारा एक जहाँ पे लॉस हो गया था, यहाँ पे क्रैश हो गया है, तो यहाँ पे हम रिकवर कर देंगे। तो होपफुली ये समझ में आ गया आपको। तो हमेशा हमें ये याद रखना है जब भी हम बैकअप को रिस्टोर करें तो हमेशा सीक्वेंस में रिस्टोर होगा, अनसीक्वेंस रिस्टोर नहीं कर पाओगे आप। ऑल्सो अगर आप डिफरेंशियल के साथ रिस्टोर कर रहे हो then you also have options कि आप डिफरेंशियल जो लेटेस्ट डिफरेंशियल है उसको रिस्टोर करो जब आप पॉइंट इन टाइम पे जा रहे हो, तो आपको जितने कम से कम रिस्टोर करने पड़ेंगे उतना कम टाइम लगेगा। तो you can achieve a point of recovery point, recovery time object. जितना ज़्यादा टाइम लगाओ उतनी प्रॉब्लम होगी, जितने ज़्यादा सेट ऑफ बैकअप होंगे हो सकता है उतना ज़्यादा टाइम लग जाए। आई I mean mean, आपको प्रॉपर सेट ऑफ बैकअप एकदम से पता हो तो ठीक है आप कर सकते हो, अगर आपको लग, नहीं पता है तो आप उल्टे सीधे बैकअप रिस्टोर करोगे तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो कई बार इस तरह की सिचुएशन को अवॉइड करने के लिए डीबीए क्या करता है, डेली बैकअप लेना शुरू कर देता है, विच इज नॉट एडवाइजेबल, क्योंकि वो रिपीटेडली टास्क हो रही है। तो अब आप इतना समझो कि डिफरेंशियल का कॉन्सेप्ट कैसे था, cumulative backup after the complete, after the full backup. तो जो भी क्यूमुलेटिव बैकअप होगा वो डिफरेंशियल में चला जाएगा। जब भी आप डिफरेंशियल लोगे फुल के बाद का जो जो चेंजेस होंगे डिफरेंशियल में चले जाएंगे, भले ही आपने इससे पहले भी डिफरेंशियल ले लिया होगा, कोई बात नहीं। यही सेम कॉन्सेप्ट डीबी टू में है। डीबी टू में दो चीजें चलती हैं, क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि तुम थोड़ा सा ब्रॉड माइंडेड हो। अदर डेटाबेस और अलग तरह का ऑप्शन देता है, डीबी टू डेल्टा बैकअप का ऑप्शन देता है। डीबी टू क्या करता है, वो जरूरी नहीं है कि आपको बार बार ये बैकअप लेना है, फिर यहाँ से पूरा क्यूमुलेटिव लेना है। डीबी टू कहता है छोटे छोटे चंक्स में भी बैकअप ले लो, डिफरेंशियल यही हो जाएगा। तो फिर आपको ये इंस्टॉल करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा। इस केस में क्या होता है कि नंबर ऑफ Backups बढ़ गए, इसलिए MSSQL ने क्या किया कि फुल फुल के बाद जितने भी क्यूमुलेटिव Backups हैं वो आप रिस्टोर कर दो, ठीक है। तो ये बैकअप रिकवरी का कॉन्सेप्ट हो गया। अगर आप डिफरेंशियल के साथ में टी लॉग भी कर रहे हैं तो हमेशा आपको ये सीक्वेंस फॉलो करना पड़ेगा, लास्ट डिफरेंशियल और उसके बाद के जितने ट्रांजेक्शन लॉग्स हैं that too in the sequence, तभी आप बैकअप को रिस्टोर कर पाओगे। होपफुली आप ये अंडरस्टैंड कर पाए कि डिफरेंशियल बैकअप क्या होता है, डिफरेंशियल बैकअप को हम कब से कब तक का लेते हैं और क्या तरीका होता है, ठीक है। ट्रांजेक्शन लॉग बैकअप मैंने बता दिया कि छोटे छोटे Backups हैं, after after every transaction it will capture in the transaction log. Also based on the frequency of the transaction log, जो भी आपकी फ्रीक्वेंसी उसके हिसाब से वो बैकअप लेता जाएगा, ठीक है। तो ये एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है और इसके जो रिकवरी पैटर्न मैं बता दिए वो ऐसे है। अब अगले सेशन में हम आपको बता देंगे कॉपी ओनली बैकअप कैसे लेते हैं, स्प्लिटिंग बैकअप कैसे लेते हैं, मिरर्ड बैकअप क्या होता है, कंप्रेशन बैकअप क्या, फाइल ग्रुप बैकअप क्या, पार्शियल बैकअप क्या, it is also and partial differential backup क्या। ये सब कुछ ऑप्शंस होते हैं जिनको हम यूज कर सकते हैं, लेकिन end of the day backup commands केवल तीन ही होती हैं जो तीन ही सेट के लिए चलती हैं। बट हम ये कॉपी ओनली बैकअप को क्यों इंक्लूड करते हैं, ये सारी चीजें हम नेक्स्ट लेक्चर में समझ लेंगे। बट अभी के लिए ये समझो कि बैकअप का कॉन्सेप्ट क्या होता है। बैकअप केवल तीन ही तरह का होता है MSSQL में। और उसके अलावा एक चीज और ध्यान में रखो, ट्रांजेक्शन लॉग बैकअप तभी अलाउड होगा जब आपका डेटाबेस का रिकवरी, फुल रिकवरी होगी। ये बेसिक है। तो transaction log backup will backup only log files. You must have created at least one log full backup before you can create a log backup. ये भी एक इसकी कंडीशंस है। It's not possible to take transaction log backup in single recovery mode, ठीक है, जो कि हमने डिस्कस किया कि फुल रिकवरी के साथ ही पॉसिबल है। After that the transaction log can be backed up at any time unless the log is already being backup. क्या कह रहा है कि आप कभी भी बैकअप ले सकते हो, किसी भी फ्रिक्वेंसी पर ले सकते हो, बट पहले आपके पास एक कॉपी ऑफ फुल बैकअप होनी चाहिए, ठीक है गाइस। तो अभी थोड़ा सा टाइम अगर है हमारे पास तो हम देख लेते हैं, हमारे पास टू मिनट है। कॉपी ओनली बैकअप का बहुत अच्छा यूज है। कॉपी ओनली बैकअप में क्या होता है कि जैसे कई बार डेवलपर बोलते हैं कि मुझे डेटाबेस का बैकअप दे दो, और बैकअप के बाद क्या होता है आपके एल एस एन के जो नंबर्स होते हैं वो आपको मैंने बताया था सेवन स्टेप, जिसमें आपका डिफरेंस काउंट करता है एक्टिव लॉग्स और वो सारे लॉग्स और ये ये सारी चीजें करता है, वो उसके बेसिस पर बैकअप लेता है। लेकिन कॉपी ओनली बैकअप में जो आपका ट्रांजेक्शन चल रहा है, जो कुछ भी चल रहा है, वो कुछ एनालाइज नहीं करता, केवल एक सिंपल कॉपी बना लेता है उस डेटाबेस की, जिससे क्या होता है आपके एल एस एन मिसमैच नहीं होते और आपका सीक्वेंस बिगड़ता नहीं है, वो सारी चीजें कॉपी ओनली बैकअप में हो जाता है। तो copy only backup only possible with Full backup and the log backup. क्यों लेते हैं कॉपी ओनली बैकअप? हमें बस एक और कॉपी चाहिए, बट हमारा एल एस एन सीक्वेंस नहीं बिगड़े, इसलिए हमने कॉपी ओनली बैकअप का कॉन्सेप्ट यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ने लॉन्च कर दिया, इसलिए हमने कॉपी ओनली बैकअप ले लिया। अगर हमने देखो ये लिखा copy only backup in the SQL server that is independent of the sequence of the conventional SQL database, conventional SQL server backup. This is also full backup, but the difference is this backup will not disturb your backup LSN number of the previous full backup. तो इसका कोई वो डिस्टर्ब नहीं करेगा आपके पुराने सीक्वेंस को, तो वो एज इट इज आपका चलता रहेगा सीक्वेंस जो आपने सीक्वेंस बनाया है। तो जब भी कभी आपको बोला जाए आपके ऑर्गेनाइजेशन में कि हमारे लिए एक फुल बैकअप ले लो, तो मैं आपको हमेशा यही एडवाइस करूँगा, कोई भी एडहॉक बैकअप लो तो कॉपी ओनली बैकअप लेना चाहिए। फुल बैकअप का अनटिल अनलेस आपके सीक्वेंस का कोई बिगाड़ नहीं रहा हो कुछ भी, तो बेस्ट है कि आप कॉपी ओनली ले। Occasionally, if it is useful to take a backup of special purpose without affecting the overall backup and restore procedure of the databases. Copy only backup serve this purpose. Copy only full backup recovery models. Copy only backup cannot serve as a differential base or differential backup does not reflect the differential base. Copy only backup full recovery log mode में हो सकता है या बल्क रिकवरी लॉग मोड में। Copy only log backup presents the existing log archive points and therefore does not affect the sequencing of the regular backup. Splitting backup का मैंने बता दिया, अगर आपकी फाइल काफी बड़ी है और आपको छोटी फाइल उसको कंबाइन छोटे छोटे फाइल में बांटना है तो उसको स्प्लिट कर सकते हैं हम while the taking a backup. तो आपको बैकअप।